सुप्रभात, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। jassi tech में आप सबका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, तारीख है 23 अगस्त 2024 और दिन है शुक्रवार। शुक्र है, शुक्रवार है। Thank God it's a Friday. और फ्राइडे को होती है सेंसेक्स की एक्सपायरी। और मैं इस उम्मीद के साथ ये शुरुआत कर रहा हूँ इस वीडियो की कि आज सेंसेक्स की एक्सपायरी में लोगों को, सबको लाभ हो। मुझे मालूम है बहुत लोग ऐसे हैं जो कल को अभी तक भूल नहीं पाए हैं। कल बहुत लोगों को दिक्कत भरा सबब देखना पड़ा, लाभ नहीं हुआ और निफ्टी की एक्सपायरी किस तरह की हुई है उसके बारे में कुछ ना कहूं तो यहां पर बेहतर होगा। देखिए, शुरुआत आज करेंगे एफ I Is और डी I Is के डेटा की, जिसमें कि कल विदेशी संस्थागत निवेशक एफ I Is और डी I Is, घरेलू संस्थागत निवेशक दोनों ही नेट बायर्स बन के गए हैं कैश में। नेट बाय डी I Is ने 2971 करोड़ का बाय किया 2971 करोड़ के नेट बाय में, और 1371 करोड़ के नेट बाय में एफ I Is भी बैठे हुए हैं। अब कुछ लोग कहेंगे साहब अगर ये दोनों ही बायर्स थे तो फिर दिक्कत क्या थी, फिर तो बहुत ऊपर जाना चाहिए था, कल ही 25,000 लग जाना चाहिए था। देखिए दोस्तों, मैं कई बार आप लोगों को इस बात का वो जवाब देता हूं कि इसमें कोई शक नहीं कि जब ये दोनों ही ना, जब दोनों ही बायर्स बन जाएं किसी दिन तो उसके अगले दिन थोड़ा दिक्कत भरा सबब हो सकता है, पहली बात तो। दूसरी बात यह है कि जरूरी नहीं है कि इन्होंने इंडेक्स में ही जो स्टॉक्स है उन्हीं में बाइंग की हो, जरूरी नहीं है ना। तो हो सकता है कि वो उन इंडेक्स में स्टॉक हो ही ना जिन्होंने जहां पे इन्होंने बाइंग ऐसी की हो। खैर बात कर लेते हैं दोस्तों की एफ एंड ओ में, या फिर ये कहिए एफ I I का डेरिवेटिव स्टैटिस्टिक्स क्या कहता है। डेरिवेटिव स्टैटिस्टिक्स कहता है कि FIN NIFTY के फ्यूचर्स को एफ I Is bye करके गए हैं, banknifty के फ्यूचर्स को भर भर के बाय करके गए हैं दोस्तों, याद रखिएगा, भर भर के बाय करके गए हैं। और banknifty के फ्यूचर्स को बाय तो किया ही किया है, साथ में ये समझ लीजिएगा banknifty अब सभी इंपॉर्टेंट डेमा से ऊपर चल रहा है इस समय। कल की क्लोजिंग सभी इंपॉर्टेंट डेमा से ऊपर है, 9, 20, 50, 200 सबसे ऊपर हुई है। और Nifty mid cap, mid cap Nifty में भी बाय करके गए। निफ्टी में क्या करके गए? निफ्टी में किया है सेल। निफ्टी में छब्बीस हजार तीन सौ सड़सठ कॉन्ट्रैक्ट सेल किए हैं, 26,367 कॉन्ट्रैक्ट सेल किए हैं। उसके खिलाफ सिर्फ 19,508 कॉन्ट्रैक्ट्स, 19,500 कॉन्ट्रैक्ट ही बाय हैं फ्यूचर्स में। तो यहां पर थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है, जरा ध्यान से, जरा ध्यान से। चलिए अब शुरुआत आज करेंगे हम लोग कि banknifty कैसा चल सकता है, उसके बाद निफ्टी, फिर करेंगे मिड कैप और उसके बाद करेंगे सेंसेक्स पर भी बातचीत। देखिए banknifty की अगर बात करेंगे तो क्लियर क्लियर है कि 51,080, इक्यावन हजार अस्सी के ऊपर, 51,080 के ऊपर अगर हम चलना स्टार्ट करते हैं, अगर चलना स्टार्ट करें टिकें, तभी हम बाय साइड के बारे में सोचेंगे। इक्यावन हजार अस्सी के बाद हमारे को लेवल आएगा इक्यावन दो सौ अट्ठारह, फिफ्टी वन टू हंड्रेड एटीन का।
इक्यावन दो सौ अठारह भी अगर ब्रीच होता है अपसाइड के लिए तो उसके बाद लेवल मिलता है इक्यावन तीन सौ तीन सौ दस का। यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, ये याद रखिएगा। अगर ये रेजिस्टेंस पार किया 51,310 का तो 51,420 and then we might be able to see somewhere around 51,600 तक के levels on an upside. On the down side my dear friends please remember कि अगर पचास सात सौ चौरानवे कल का लो पचास सात सौ चौरानवे और ये सभी इंपॉर्टेंट डेमास भी ये समझ लीजिए इसके ऊपर ही हैं, मतलब इसके नीचे हैं, तो 50,794 shall act as an excellent support for us, should act as an excellent support for us. But अगर पचास सात सौ चौरानवे या ये पचास आठ सौ का रख लीजिए, अगर इसके नीचे जाना स्टार्ट किया तो ये समझ लीजिए पचास छह सौ चौहत्तर का रास्ता खुल जाएगा, fifty thousand six seventy four का रास्ता सीधा सीधा खुल जाएगा। और अगर उसके नीचे गए तो fifty thousand five forty, five forty two का रास्ता क्लियर खुल जाता है, पचास पांच सौ बयालीस तक का रास्ता। बात कर लेते हैं निफ्टी फिफ्टी पर, जहां पे कल एक्सपायरी हुई है चौबीस आठ सौ ग्यारह और आपको पता है कि कल की एक्सपायरी में लोगों को आनंद नहीं आया। उम्मीद करूंगा कि आज आप लोगों को सबको आनंद आएगा। निफ्टी की जब बात करते हैं तो 24,867 कल का हाई है। जब तक हम उसके ऊपर बाय साइड पे नहीं आएंगे, जब तक उसके ऊपर ना चलें तब तक हम बाय साइड पे नहीं आएंगे। 24,867 आना चाहिए, टिकना चाहिए, उसके बाद ही हम बाय साइड पे आएंगे। उसके बाद आएगा 24,901, फिर आएगा चौबीस नौ सौ एक, चौबीस नौ सौ तैंतीस, चौबीस नौ सौ पिचासी और उसके बाद पच्चीस हज़ार, पच्चीस हज़ार पंद्रह, that is two four nine eight five and पच्चीस हज़ार, twenty five thousand, twenty five thousand fifteen तक के अपसाइड के लेवल्स एक बार को देखने को प्राप्त हो सकते हैं। आ दोस्तों एक और बात बताऊं इससे पहले कि मैं डाउन साइड के लेवल्स की बात करूं, मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूं कि कई बार आप लोग, अ, कमेंट्स में मैसेज करते हैं और मैं आपको कोशिश रहती है कि जितना प्रॉम्प्टली जवाब दे सकूं दे दूं। आज शायद वो नहीं हो पाएगा बिकॉज जब आप ये देख रहे होंगे, जब ये वीडियो आप देख रहे होंगे तो शायद मैं फ्लाई कर रहा हूँगा, बिकॉज आज मैं ट्रैवल कर रहा हूँ महाराष्ट्र को और आपको मालूम ही है संडे को हमारा प्रोग्राम है पुणे में, उसके लिए ट्रैवल कर रहा हूँ। तो शायद आज आपको मैं प्रॉम्प्टली जवाब ना दे पाऊँ, बट आप लोग कमेंट करिएगा, जरूर करिएगा। जवाब आपको देर से ही सही है लेकिन जवाब जरूर दूंगा, और लाइक तो करना ही करना है ना आप लोगों ने। खैर डाउन साइड की बात कर लेते हैं। Two four seven eight four, चौबीस हज़ार सात सौ चौरासी, याद रखिएगा चौबीस सात सौ चौरासी, चौबीस आठ सौ ग्यारह कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं है। चौबीस सात सौ चौरासी कल का लो है, अगर ये टूटता है टू फोर सेवन एट फोर टूटा तो टू फोर सेवन फोर्टी, चौबीस हज़ार सात सौ चालीस आ सकता है। चौबीस सात सौ चालीस के नीचे गए तो चौबीस सात सौ का लेवल सीधा सीधा, ट्वेंटी फोर सेवन हंड्रेड का लेवल सीधा सीधा हमको देखने को प्राप्त हो सकता है। ट्वेंटी फोर सेवन हंड्रेड पे बहुत ही स्ट्रॉन्ग पुट राइटर्स बैठे हुए हैं, बहुत ही शानदार पुट राइटिंग हो रखी है ट्वेंटी फोर सेवन हंड्रेड।
अब बात करते हैं निफ्टी मिड सिलेक्ट। कल आप लोगों ने देखा nifty midcap ने भाई अलग ही अलग ही अंदाज ही अलग था इसका। gap up हुआ और उसके बाद इसने पीछे मुड़ के नहीं देखा, जबरदस्त जबरजंग ऊपर को भागा और तेरह हजार निन्यानवे लगभग लगभग तेरह एक सौ का ऑल टाइम हाई लगा है। अब तेरह हजार सड़सठ पर इसकी क्लोजिंग हुई है। Any dip is an opportunity to buy, पहली बात तो ये समझ लीजिएगा, ये बाय ऑन डिप्स पे है Nifty mid cap. Nifty mid cap is buy on dips. Any opportunity is an opportunity to buy. तेरह हजार good opportunity to buy, thirteen thousand के आसपास मिलता है, एक अपॉर्चुनिटी टू बाय है जो कि हमको फिर से thirteen thousand sixty, thirteen thousand forty four, thirteen thousand sixty seven, thirteen thousand ninety nine, मतलब कि अगर हमको ये तेरह हजार के आसपास मिलता है तो तेरह हजार चवालीस, तेरह हजार सड़सठ, तेरह हजार निन्यानवे जो कि ऑल टाइम हाई है उसको दोबारा से टेस्ट करने जा सकते हैं। और उसके बाद ऊपर गए तो तेरह हजार लगभग लगभग तैतीस, तेरह हजार एक सौ तैतीस, एक सौ चौंतीस का लेवल आता है, thirteen thousand one thirty three, one thirty four तक के लेवल अपसाइड में देखने को प्राप्त हो सकते हैं। याद रखिएगा, मैंने अभी थर्टीन थाउजेंड का लेवल तक कहा है कि कोई डिप हो तो बहुत अच्छा है। बारह नौ सौ इकहत्तर कल का लो है, ट्वेल्व नाइन सेवेंटी वन कल का लो है। अगर ये टूटता है, बारह नौ सौ सत्तर टूटा, ट्वेल्व नाइन सेवेंटी टूटा, तो दोस्तों फिर हमारे को जो लेवल मिल सकता है बारह नौ सौ सत्तर के नीचे, वो सीधा सीधा लेवल आता है बारह नौ सौ दस का। कहीं पर भी बीच में सपोर्ट नहीं है ट्वेल्व नाइन हंड्रेड टेन का, और ट्वेल्व नाइन हंड्रेड टेन भी अगर टूटेगा तो दोस्तों आपको एक बार को twelve eight eighty, twelve eight seven nine, twelve eight eighty तक के लेवल्स दिखाई दे सकते हैं। ये हुई nifty midcap की बात। अब दोस्तों हमको किस चीज की बात करनी है? अब हमको बात करनी है दोस्तों आपकी प्यारी, आपकी प्यारी निफ्ट, अ, सेंसेक्स, जिसकी कि आज है एक्सपायरी। सेंसेक्स में कल आप लोगों ने देखा कि निफ्टी की एक्सपायरी का असर उस पर भी पड़ रहा था। reliance फ्लैटिश था कल, hdfc bank भी कुछ ज्यादा दारोमदार, कुछ दमखम नहीं दिखा रहा था। icici bank जरूर ग्रीन में क्लोज हुआ है। अब दोस्तों जब हम सेंसेक्स की करते हैं बात, तो सेंसेक्स में ये याद रखिएगा इक्यावन थाउजेंड पे पुट राइटिंग स्ट्रांग है, इक्यासी हजार पे अच्छे पुट राइटर्स हैं और इक्यासी हजार तिरपन, eighty one thousand fifty three पर हम क्लोज हुए हैं। तो इक्यावन थाउजेंड जब तक इक्यावन थाउजेंड बरकरार है तब तक हम बुलिश हैं, या ये कहिए कि eighty thousand nine fifty four, अस्सी हजार नौ सौ चौवन कल का लो है, जब तक वो नहीं टूटता तब तक हम बुलिश ही हैं। अस्सी नौ सौ तिरपन टूटा, eighty thousand nine fifty four, nine fifty three टूटा, तो वहां से सीधा सीधा हमारे लिए लेवल तैयार हो जाएगा अस्सी हजार सात सौ तिरानवे का, eighty thousand seven ninety three, seven ninety four. अगर वो भी टूट गया तो अस्सी हजार छह सौ तिरपन, eighty thousand six fifty three, and if eighty six fifty three goes off, वो भी टूटा तो अस्सी हजार पांच सौ दस, एटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड टेन का लेवल डाउन साइड पे देखने को प्राप्त हो सकता है। ऑन द अपसाइड कल का हाई क्या है? 81,236। 81,236 के ऊपर ही हम लोग बाय के बारे में सोचेंगे। याद रखिएगा 81,000 पे पुट राइटिंग अच्छी है, 81,200 पे कॉल राइटर बैठे हैं। इक्यासी दो सौ जब तक नहीं टूटेगा, या ये कहिए इक्यासी दो सौ छत्तीस जब तक नहीं टूटेगा तब तक बुलिश नहीं होना मुझे। 81,236 के ऊपर ही मैं सोचूंगा कि हाँ अब यहां से बुलिशनेस आ सकती है, जो कि पहला लेवल हमको आएगा 81,400 के आसपास, 81,398 का, इक्यासी तीन सौ अट्ठानवे, इक्यासी चार सौ। अगर वो भी पार हुआ तो उसके बाद आएगा इक्यासी पांच सौ अठहत्तर, eighty one five seventy eight, eighty one seven thirty seven, इक्यासी सात सौ सैंतीस। अब कुछ लोग कहेंगे ये तो ऊपर की लेवल्स बढ़ता ही जा रहा है। बिल्कुल, आप लोगों को पता है जिस दिन मूवमेंट आती है उस दिन सेंसेक्स पे कैसी आती है। 81,737 के बाद 81,864, इक्यासी आठ सौ चौंसठ, और उसके बाद आ सकता है बयासी हजार, और बयासी हजार भी पार हुआ तो बयासी हजार एक सौ तीस, eighty two thousand and eighty two thousand one hundred thirty तक के लेवल्स भी एक बार को देखने को हो सकते हैं प्राप्त। ये याद रखिएगा कि आज सेंसेक्स की एक्सपायरी है, पोजीशन हल्की रखनी है, और अगर आपने कोई पोजीशन ली है तो पहली बात तो इन द मनी ही ट्रेड लेना है। जैसे ही वो in the money out of the money हुआ तो तुरंत समझ जाइएगा कि आपका स्टॉप लॉस हिट हो चुका है। ये रिकवरी शिकवरी की कहानियां मत गाया करो, मत सुना करो, बहुत लोग दिक्कत में आते हैं। और 15-20 मिनट से ज्यादा किसी ट्रेड में बैठने का कोई मतलब ही नहीं बनता भाई। कल देख लिया ना, जो बैठे होंगे पूरा पूरा दिन बैठे रहे होंगे। कल अगर मैं लिटरली बात करूं, कल चौबीस आठ सौ की जो कॉल थी वो मोस्ट ऑफ द टाइम पूरे दिन, पूरे दिन में मुझे नहीं लगता कि शायद वो एक आधी बार कभी आउट ऑफ द मनी हुई हो, पूरा दिन इन द मनी रही। लेकिन वो 15 मिनट्स वाला अगर फंडा जिसने लगाया हुआ होगा वो बच गया होगा, वो बच गया होगा। अदरवाइज पूरे का पूरे लोगों ने पैसा बर्बाद किया है कल को, पूरे का पूरा जीरो कर लिया है पैसा लोगों ने। तो ऐसा ना हो, इसलिए थोड़ी पोजीशंस को हल्का रखिएगा। 15-20 मिनट में जो लाभ मिलता है लेके चुपचाप निकलते रहिए। और पुणे में मुलाकात कर ही रहे हैं, परसों मुलाकात करेंगे। और जो लोग पुणे नहीं आ रहे हैं भाई, उनके लिए ट्वेंटी नाइन्थ वाला बैच है, ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त से बैच भी स्टार्ट हो रहा है, 12 डेज का बैच है, जो आना चाहे खुशी से आ सकता है। 12 दिन का बैच है, दस हजार रुपये उसका फीस रखा गया है। याद रखिएगा जो भी बातचीत इस वीडियो में की गई है सिर्फ और सिर्फ अकेडमिक पर्पसेस से की गई है, इसका बाय सेल की सलाह से कोई लेना देना नहीं है। बाय सेल की सलाह के लिए आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कीजिएगा बातचीत। उम्मीद करता हूं वीडियो को आप ऑलरेडी लाइक कर चुके होंगे, नहीं किया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ। एंड माय डियर फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने jassi tech चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना तो बनता है ना। शुक्रिया, नमस्कार, धन्यवाद and good luck for for today's Sensex expiry. Bye bye.